इसको कंटिनियू करते हुए यह जो टॉपिक है हमारा The Market as a Social Institution इसका हम आज क्रैश कोर्स करने वाले हैं यह क्रैश कोर्स स्पेशली जो बच्चे जो पूरा सब्जेक्ट पूरा जो लेसन है वो पढ़ चुके हैं अच्छे से और उसको रिवाइस करना चाहते हैं तो उनके बहुत अच्छा है या फिर जो बच्चे किसी कारण से अगर वो पढ़ाई नहीं कर पाएं हो और वो अगर इसको रिफार करना चाहते हैं तो इससे इनके जित्ते भी important topics हैं वो एक ही बार में cover हो जाएंगे तो और अगर वैसे तो आपने मेरे सारे जित्ते भी videos हैं जो की sociology और fine arts और English में पहले ही हम डाल चुके हैं सारे जतने इसमें सारे हमने जो पूरा का पूरा कवा करा हुआ है लेकिन अगर आपको नहीं पता हो तो आप जरूर उनको refer करिएगा और अगर आपने subscribe नहीं किया हो तो आगे आने वाले videos के लिए इसको अभी subscribe कर लेजे चलिए आ बेची जाती है या फिर दूसरा इसका तरीका है जो market क्या है market वो जगह है जहां पर trade या business होता है और जैसे कि आप अगा कहें तो car का जो trading है या business है वहाँ उस course को हम market बोलेंगे या फिर कपड़ा जहां पर दिख रहा है हम उसको भी market बोलेंगे या फिर हम यह भी कह सकते ह है कि वो जगह जहां पर किसी भी चीज की किसी की अगर डिमांड होती है और वो चीज वहां पर वेची जाती है तो उसको हम market बोलते हैं market को हम economy के बराबर भी तुन्ना कर सकते हैं और market एक तरीके का social institution भी है अब इस topic में दूसरी चीज आती है जो उसका नाम है invisible hand और यह ज Adam Smith का जो व्यू है वो समझने की कोशिश करते हैं जो Adam Smith है उन्हीं कौन से book लेकी ती the wealth of nations यह इसलिए हम बता रहे हैं क्योंकि यह one market के लिए important हो सकता है तो जो wealth of nations में है उन्हींने उसमें संझाया है market economy तो market economy कैसे बनती है market economy एक series of individual exchange or transaction से बनती है series of individual exchange or transaction मतलब एक के बाद एक प्रक्रिया बनी हुई है और वो प्रक्रिया किसी में बनाई नहीं है कि किसी किसी बोला हो कि ऐसे ऐसा करना है वो किसी में बनाई नहीं है और लेकिन वो अपने आप ही बन गई है और उस series जो प्रक्रिया है जो series of exchanges है वो एक के बाद एक सब लोग एक हाथ से दूसरे हा जा रहा है और वो system बनाया नहीं गया है लेकिन उसमें जितने भी लोग हैं जो काम कर रहे हैं वो सब अपने स्वारत के लिए कर रहे हैं लेकिन वो अपने लिए जो काम कर रहे हैं उसके बावजूद भी जो उसका जो net product होता है जो उसका outcome होता है वो society के लिए फाइदे मंद हो जाता है अब इसको समझने के लिए आफ कैसे और ये जो ये जो होता है जो ये सब हो रहा है ऐसे लगता है जैसे कि इसमें कोई एक invisible force लगा हुआ हो कोई unseen force लगा हो जो ये सारा काम कर रहा हो और इसलिए हम इसको जब बोलते हैं तो हम इस जो force को हम बोलते हैं कि ये एक invisible आगर हम यह समझ्झे कि पामर नेय। जेसे कि पामर हो फिर वह सब्ची हाथ बिच पेश को पसे मिलेंगे। जो उसके विलेज में। उसने उसको खरीदा क्योंकि उसके मन में यह है कि मैं इसको थोड़ा महंगा करके बिचूंगा तो मैं इससे पैसा कमाऊंगा तो उसने उसको खरीदा अपने स्वार्थ के लिए और फिर उसने उसको थोड़ा से महंगे करके बेचा अपने स्वार्थ के लिए तो इसके बाद दूसरा connect आगया, तो एक जो एक जो एक ने बेचा, दूसरे ने खरीदा, इसी तरीके से आगे ये chain चलती जाएगी, और इसलिए बोलते हैं, कि इसमें ये है, कि एक के बात एक, जो है, individual exchanges होते जा रहे हैं, लेकिन सब इसमें काम कर रहे हैं, अपने स्वार्थ के लिए, लेक इसको हम देख नहीं सकते हैं, लेकिन ये काम होता जा रहा है, एक unseen force है, और इसलिए हम इसको ये बोलते हैं, इस force को हम बोलते हैं, इन्विजिबल हैंड, अब हम लोग इसी से ही, जो इन्विजिबल हैंड से connected है, जो next job हम देख रहे हैं, free market या फिले लेकिन सफेर, तो इसलिए क्या है, जो Adam Smith इसी की continuation में बोल रहे हैं, इसलिए हमको market के लिए, किसी कोई बनी बनाए system की जरुवत नहीं है, ये जो है, ये जो less is fair है, ये एक french word है, जिसका मतलब है, leave alone, ये let it be, मतलब जिस जो भी चीज है, उसको अकेले छोड़ दो, ये जैसा है, उसको वैसा ही छोड़ दो, इसका मतलब जिस जो market है, उसको अपने आप चालो होने दो, उसको उपस है, गौर्मेंट को अपने rules and regulations जालके, उसको च social institution है, और कोई भी जो market है, social logistics के हिसाब से, वो एक cultural specific way में बनाया जाता है, मतलब उसका भी अपना एक culture होता है, और त्यूंकि जो उसको control करता है, उन market को generally देखा गया है, कि जो markets को, हर एक market को control करने के लिए, एक group of लोग होते हैं, वो group of जो लोग होते हैं, जो उस group में वो particular culture को belong करते हैं, और वो अपने market कुछी तरीके से वो चलाते भी हैं, और उनका दूसरे जो social institutions हैं, उनसे भी उनका जो relationship है, वो उनको बना रहता है, और ये भी कहा गया है, कि जो sociologists हैं, वो ये कहते हैं, कि जो markets हैं, जो economy है, वो भी socially embedded है, मतलब वो भी जो society में, वो भी एक तरीके से, वो embedded मतलब उसमें present रहती है, जो economy है, क्योंकि after all, जो खरीदने वाले हैं, वो कौन है खरीदा, जो है, वो society में रहने वाले लोग ही है, तो जो economy है, वो एक society का पूरा एक पार्ट होती है, जैसे कि देखा जाए कि इसको कैसे समझेंगे, हम लोग अगर ट्राइबल मार्केट में जबिकने वाली चीजें हैं, बेचने वाले लोग हैं, वो एक अलग culture के लोग हैं, और वो इसलिए हम कह सकते हैं, कि ज जलती है, यह अगर हम traditional business community देखें, अगर हम मारवाडी को उनका तरीका देखें, अपना business run करने का, तो वो एक specific अपने एक तरीके से उन्होंने run किया है, जो कि हर मारवाडी businessman का, अगर एक मारवाडी से दूसरे को मिलाया जा, तो generally वो more or less same ही होएगा, क्योंकि उसका functioning करने का तरीका, उनका जो culture है, जिस तरीके से उन्होंने वो business established किया है, वो culture जो है, वो उनका सब का same है, अब हम लो next देखते हैं, जो कि है virtual market, तो virtual market क्या होती है, market जो कि सिर्फ electronically exist करती है, और उसमें जितने भी हम लोग आनान प्रदान कर रहे हैं, वो through computer कर रहे हैं, every telecommunication के media के through कर रहे हैं, और आप देखें कि जो कि आप Amazon से समान करीते हैं, तो अगर आप देखें तो कोई Amazon की market नहीं है, वो कोई एक जगे नहीं है, जहां पर आप बोलते हैं, यहां पर यह Amazon की market है, तो वो एक physical sense में वो market exist नहीं करती है, और जो आप देखते हैं, वो जो जितनी भी के बीच में हो रहा है, उसी के through हो रहा है, actual में आप आदान-पदान, एक physical sense में आप नहीं कर रहे हैं, इसलिए उसको virtual market बोला जाता है, अब इसमें यह जो point है, sociologist view on market यह तो हो गया था, लेकिन weekly market significance यह miss हो गया है, तो weekly market significance किया है, कि इसमें जो weekly market है, वो जो लोग होते हैं अलग-अलग जो surrounding villages हैं, वहां से वो आते हैं, अपना जो agriculture based जो समान होता है, उसको बेसते हैं, और उसके exchange में जो manufactured goods होता है, उसको वो खरीते हैं, और इसी जो market होते हैं, weekly markets, इसमें जो traders होते हैं, वो भी आ जाते हैं, जो money lenders जो को उधार देने के लिए आते हैं, पैसा व होता है, इसे इन लोग को social interaction होता है, एक दूसरे से बाते होती हैं, और यहां तक यहां पर शादियां भी तैह हो जाती हैं, यह जो weekly market हैं, जिनको periodic market में बोला जाता है, यह जो अलग-अलग जगह की जो regions, जो अलग-अलग regions हैं, जो local economies हैं, उनको भी एक दूसरे से link करता है और साथ-साथ में इसको यह national economy से भी इसको link करता है, national economy से कैसे link करेगा, माली जै कि कोई जो tribal market है, वहां पर अगर steel के बातनों के जरुवत बढ़ती जा रही है, तो जैसे ऐसे steel यहां पर ज़्यादा बिकने लग जाएगी, वैसे वैसे steel के बातनों का production बिकता बढ़ता जा हैं, अब आता है, कि यह तो हमने कर लिया था, Alfred Dills जो दोरही market के बारे में जो उनके views हैं, वो हम लोग इसको discuss करते हैं, जो Alfred Dills हैं, उन्हों जो दोरही market का, जो example दिया है, उन्होंने इसमें यह बताया है, कि इस market में भी आप जो है, जो hierarchical, intergroup, social relationship, आप इसमें देख सकते ह हैं, मतलब इसमें जो, आप जो caste का जो hierarchy होती है, वो इस market में भी देखी जाती है, क्योंकि अगर market में जो central region region है, वहां पर जो राजपु जवेलर्स हैं, जो की, जो अपने, अपने social group में, जो high ranking माने जाते हैं, वो beach में बैठते हैं, या पर जो middle ranking Hindu traders होते हैं, वो भी beach वाल इसको की central zone बोलते हैं, और वहीं पर जो tribal लोग होते हैं, जो vegetables बैठते हैं, जो या फिर वहां का local समान बैठते हैं, उनको जो बाहर के जो circles होते हैं, उस मिडल circle में राजपुत और middle, जो ranking Hindu traders हैं, और जो उसके बाहरी वाला जो area है, वहां पर tribal लोग बैठते हैं, और यहां अपने community के साथ है, वो अलग तरीके का होता है, मतलब इसमें इन सब relationship में जो hierarchy है, वो maintain करी जाती है, और caste and class का भी ध्यान रखके उनके साथ relationship maintain किया जाता है, यहां तक कि markets में भी यह देखा जाता है, अब एक पॉइंट एक और छोट गया था, वो हम बताना चाहते हैं कि कै जो ट्राइबल एरिया है, वो जो weekly markets है, वो colonial influence के बाद कैसे बदल गए, कि उसमें जब जब वो आये, तो जो उनका इलाका था, वहां पे roads बनने लग गई, वहां पे लोग आने लग गए, जैसे ऐसे लोग आने लग गए यह ट्राइबल इलाके में, वैसे ही इनके जो forest थे उसका exploitation उसका शुरू हो गया, वहां पे जो मिंडर्स थे, उसका exploitation शुरू हो गया, साथ साथ में traders भी घुस गए, वहां पे जो अपना समान बेचने लग गए, उनसे समान खरीदने लग गए, money lenders भी आ गए, जो कि ट्राइबल को उधार देने लग गए, उधार के बदले म उनसे जमीन लेने, खरीदने लग गए, और non-travel लोग भी वहां पे आ गए, वहां पे रहने लग गए, जो कि उनके जो culture को भी influence करने लग गए, और जो forest को जो समान था, वो भी बिकने लग गया, और जो economy जो थी, वो उनकी, उसमें बदलाव आ गया, पहले जो tribes थे, वो अ खरीदने लग गए, और जितने भी tribes थे, जनरली वो, जो labor की तरह या फिर, माइन्स में वो काम भी करने लग गए, तो इस तरीके से जो travel economy थी, जो wider economy से वो link हो गई, लेकिन इसमें कहीं न कहीं जो travel लोग थे, उनका नुकसान भी हो गया, अब हम देखते हैं, कास्ट इनके किन networks कैसे वो business को बढ़ावा देने के लिए, वो एक successful तरीका थाबित हुआ, कि अगर देखा जायते हैं, प्री कुलोनी इंडिया में, जबकि यहां पे handling के बहुत सारा manufacturing होता था, और यहां पे इसल की भी manufacture करा जाता था, तब जरूर कोई न कोई system होता होगा, जो इस तरीक में लाता है, हुंडी, यह एक banking credit system था, हम यहां पे trading करते हैं, और हमको कोई समान, अगर Europe से मंगवाना है, तो हमारा, हमारा जो setting होती थी, वहां पे, लोगों से पहले ही, वहां पे हमारी, एक, तालमेल बैठ जाती थी, और हम यहां पे लिखके देते, आपने एक bill note देते कि जो हमारा आद में जा रहा है, आपके पास, इसको आप इतनी रुपय का समान दे दीजेगा, तो वहां पे जो बैठा हुआ इंसान था, वहां पे उसको उतनी रुपय का समान दे रेता था, और जब उसको इंडिया समगाना था, तो वह भी ऐसे एक credit system लिखके दे रेता और जो कि यहां पे इंडिया ओके बैठा हुआ इंसान वह यहां पे उसको बिना उसके उतनी का समान दे रेता था या उतनी पैसे दे रेता होगा, तो वह जो उसमें पैसे का आदान पदान था, वह इस तरीके से हाथ में दिये जा रहा था, लेकिन जो हमडिय सिस्टम जो बिल था, एक्सचेंज था, उसी के थूरू हो जा रहा था, तो आज हमने दिया, कल उसने दिया, इस तरीके से ही वह सिस्टम चलता जा रहा था, इसके अलावा एक और जो बहुत इंपाटनिया तरीका था, वह जो नाटू को टाई, चेटियार्स थे, जिनको नाकराटार्स भी बोला जाता है, तमिन नाडू के यह थे, जिनका एक जो बैंकिन ट्रेडिंग सिस्टम था, वह हमने जैसे पढ़ा कि वह एक सोशल जो ऑगनाइजेशन, जो उनके जो सिस्टम था, उसमें एकदम टोटल अच्छे तरीके से वह उसका पार्ट था, वह सोशली इनके जो कल च्यएट कोशचिघ, जो ड़ाजाता है, इनके जो कामेंशल जो आक्टेविटी थी, जो विजनॉस आक्टेविटी था, इसमें भी वह स्ट्रॉक्चर वह फॉलो करा जाता था, तो साल में क्योंकि यह एक फैमिली बिसनॉस था, इसले इसमें जो फैमिली का ह वो ही इनके जो commercial activity या trading का जो head होता था वो ही वैसे ही head होता था उसे तरीके के वो ही हरार के follow करी जाती थी और ये जो system था ये बहुत ही caste based social network था ये तरीके सिनका banking system था और इसमें ये सिव अपने ही जो फैमिली के जो लोग थे वो लोगों को वो banking system में आधान पदान करने के लिए या फिर उसमें से पैसा लिने के लिए उससे अपना business बढ़ाने के लिए वो भी लोग उसमें हगदार थे और इसी तरीके से उन्हों में साओधिस्ट एशिया में और इसी लॉन में अपना business बढ़ाया था इसके अलावा जो traditional business communities हैं जो कि वैश्या, पासी, सिंदी, जेंस वो भी हमारे उन्हों में भी अपना अपना तरीका अपनाया और उन्हों में भी अपना business इसी तरीके से उन्हों में भी आगे बढ़ाया अब में next में आते हैं जो कि है concept of colonialism तो concept of colonialism क्या है, colonialism क्या होता है यह वो एक तरीका होता है जिसमें कि एक जो country होती है वो दूसरी country को जीत कर और उसके ओपर rule करने की कोशिश करती है और जो country rule करती है वो जो इस country पर rule कर रही होती है उस country को पूरे तरीके से एक स्प्राइब जो handle में डस्टी थी ती पूरी तरीके से सफर करने लग गई और जो इंडिया थी वो इंडिया हमाया हो एक रॉब मैटियल का ही सोर्स बन गया और जो अगरिकल्चरल प्रोडेक्ट्स थे उसका सोर्स बन गया और हम जो थे, हम सिर्फ इनी सब रॉव मेटियल को प्रोवाइड करने में के एक सोर्स बन गए, और हम को उल्टा हम इनी चीज को जो मैनिफेक्ट्चर हो के आते थे, तो उसको हम फाइनल प्रोडेक्ट्स को हम लोग खरीदने लग गए, तो इसके करण क्या हुआ, कि यहां जो मार्केट्स थे वहाँ पर, जो चीप टेक्स्टाइल का समान था, जो कि इंगलेंड से आता था, वो उससे हमारी मार्केट्स पुरी भर गई, और जो इंडिया था, वो कह सकते हैं कि वो वर्ल्ड एकॉनमी से और ज्यादा कनेक्ट हो गया, और जो और और भी जो नई ग अनोंने अलाइंस किया और कुछ, उन्हों ने उनको हटा कर उनकी जगह उनकी लेली, और जो तेज्मिंधस आ रहें थे, जो इस थे खाया रहें थे, हैंब कुछ ज़ मार्यव आद्ट आ इड़्जapon केथैं, वो पृड़न भर गावोट इन कारई आनों दो भी आने लग गई उसमें से जो एक्जामपल सबसे फेमस एक्जामपल है वो है मारवाडी का कि इस समय पे जो मारवाडी थे वो उभरने लग गए और वही एक ऐसे कमिलटी है जो कि कुलोनियल पीरिड में भी वह अपने आपकर सस्टीन कर सके और उन्हों ने उस समय पे जितनी भी opportunities को लुने से आ रही थी, जो कि क्यालकटा में और especially उन्होंने उसका पूरा फाइदा उठाया, और यहां तक क्यालकटा ही नहीं उन्होंने, वो कंट्री के हरे कोनी में जाके वो अपने आपको बसाये उन्होंने और वहां पो उन्होंने ट्रेड किया, और जो नकर पर ही रिले बेस था, और उनका जो तरीका था, वो था कि वो सब के साथ ट्रस्ट क्रियेट करते थे, और उसी के थूरू वो अपने बैंकिंग सिस्टम को अपरेट करते थे, और इसके अलावा जो कुलनली पेरिट खतम हो गया, जो इंडिपेंदेंस हम मिला, उसके बाद बहुत सारे जो महरवाडी फैमिली थे, और उनके अपने आपको जादा ग्राजवेट करा, और उनके बहुत सारे कुछ फेमस इंडिस्टिलिस भी बन गए, और भी जो भारवाडी हैं, वो जात इंडिया के बहुत सारे जो बिसनस है, उसको आज भी वो कंट्रोल करते हैं, अब आते हैं जजमानी सिस्टम में, तो जजमानी सिस्टम क्या होता है, जजमानी सिस्टम वो एक इकनामिक सिस्टम था, जिसमें कि जो लोर कास्ट थे, वो अलगलग तरीके के काम करते थे आपर कास्ट के लोगों के लिए, और उसके बदले में उनको कुछ ना कुछ बेर येर्ट्रि yarn mission था, जो एक generation से दूसरー generation पास होता रहता था और इसके कारण ये जो relationship था, टरीके टरिके का permanent हो गया था, जिसमें की दोनोंहमैंधी सात् κάνु जो की अपर कासने लोगा, दोनों ही दूसे को आपर dependent हो गए थे और वो एक दूसे की एक दूसरे की दोनों को ही जरूरत हो गई थी तो जो कारल मार्क्स है उनके हिसाफ से जो कैपिलिजम है उसको कैसे समझा जा सकते है तो जो कैपिलिजम है वो एक सिस्टम है कॉमोडिटी प्रोडिक्शन का मतलब किसी भी चीज को बनाने के लिए जो सिस्टम है वो कैपिलिजम है या फिर किसी भी चीज को अगर हम मार्केट में बेचने के लिए बना रहे हैं तो हम उसको कैपिलिजम कह सकते हैं लेकिन उसके अगेंस्ट में क्या करते हैं पहले जजमानी सिस्टम था तुमने हमारा कुछ काम किया हमने तुमको कुछ दे दिया लेकिन इसमें अगर हम काम कर रहे हैं तो उसके जगे पे हम जो काम कर रहा है हम उसको wages देंगे हम उसको उसके लिए महंताना उसको देंगे तो जो कालनाक्स है उनके हिसाब से जो mode of production था relationship maintain हो रही है इसलिए हम यह कह सकते हैं कि जो economy है वो basically उसम के relationship के बीच में बनी हुई है जिससे कि एक इनसान दूसरे इनसान से connected है तो उसमें वो किस तरीके से बनी है कि अगर देखा जाएगी पहले जो चीजे थी वो बिखने वाली क्या चीज थी क्या खाने के चीजे तो वो बिख रही है कपड़ा है तो वो बिख रही है लेकिन बिख रही है कि अब कुछ चीजे ऐसी थी जो पहले बिखती नहीं थी लेकिन वो बिखने लगे ही तो वो क्या हो गई है वो जो चीजे थी वो commodity बन गई है जैसे कि जो इनसान की महनत है वो भी एक ऐसे चीज हो गी जो कि बिखाव हो गई तो इसकी जब यह ऐसे चीज आकर manufacturing units डालके वो अपना वो जमान बनाते थे लेकिन इन सब चीजों में जाए तो प्रॉफिट जो था वो तो जो जो मैनिफाक्ट्टर जापिलिस्ट थे उन्हीं लोग का फाइदा था क्योंकि वो लेबर खरी जो लेबर था उसको खरीद तो रहे तो जो महनत ही उसको ख जो पूचे जाते हैं जो important terms है जो वो समझते हैं commodity commodity क्या होता है commodity कोई भी एक ऐसे चीज होती है भी कोई service होती है इसको खरीदा या पर बेचा जा सकता है अब commodification क्या होता है या commoditization क्या होता है तो इसका मतलब होता है कि वो चीजें जो पहले नहीं बिखती थी लेकिन अब बिखने लग गई है इसलिए हम उसको बोलते हैं वो commoditization हो गया या commodification हो गया है जिस तरह से अगर देखा जाया तो आज कल तो इनसानों के जो internal organs हैं चाहें वो liver bowl होई या kidney होई वो भी आजके बिखने लग गए है तो इसलिए जो पहले चीजें कभी इनसान सोच भी नहीं स हो गई है इसलिए हम उनको बोलते हैं कि commoditization उनका हो गया है तो जो पहले चीजें तो इसके लिए तो इसके अलावा क्या आता है जो important चीजें है कि अब जो पुशकर मेला है पुशकर मेला अगर देखा जाया कि पहले जो था मेला उसमें आदान-पदान होता था कि अगर को कोई अपना गाय ला रहा है पर कोई अपने समान चीजन लाता है उनको लाता है उनको बेशता है तो इस तरीके से वह मेला एक ऐसी जगे थी जहां पर आदान-पदान चीजों की हुआ करती थी लेकिन जैसे देखा जाया तो पुशकर मेला क्या है उसका भी commodification हो गया है क्य अपने समय जगे पर आदान चीजों के लिए नाशनल इंटरनाशनल लेवल पर मेला में विकाओ उनको बेशा जाता है और जो ट्यूरिजम होता है उसको अट्राक्ट किया जाता है और यह एक जो हिंदू जो रिलिजियस फेस्टिबल है वह पूर्णीमा से के पहले ही यह है वह खुषक मेला का इतना सारा अरडाइजमन होता है कि लोग उसको भी अटिंड करने के लिए आ जाते है तो इसलिए हम कह सकते हैं कि पुषक मेला का भी जो का modification है, वो हो गया है, और यह से social skills है, social skills है कि पहले कैसे उठना है, कैसे बैठना है, कैसे खाना-काना है, कैसे चलना है, यह सब चीजें जो थी, यह घर में सिखाई जाती थी, उनको बाहर में सिखाई जाता था, लेकिन आज कल यह personality development, जो classes होने लग गए हैं, तो यह social skills है यह भी तरीके से यह भी विकाऊ हो गये हैं, और यह जो पहले जो education था, education गुरू के रूप में एक तरीके से गुरू दान दी जाती थी, लेकिन अब क्या है कि जो private schools हैं, जो colleges हैं, coaching centers हैं, वो अब education को पढ़ाई, जो विध्या है, उसको भी विकाऊ कर दिया गया है, अब इसके बाद में आता है, शब्द consumption, वो भी इनसान जो finally किसी भी चीज को use करता है, वो कहला जाता है, consumer, और consumption को consumption कर रहा होता है, अब आता है labor power, तो labor power क्या होता है, कि किसे जो mental and physical capabilities होती हैं, किसी भी इनसान की, and वो जो production करने के लिए जिसको use करा जाता है, चाहें, वो mental skill हो चाहें, वो labor power हो, उसको use करें, तो उसको हम बोलेंगे labor power, तो अगर worker भी है, वो भी labor power दे रहा है, और कोई अगर दिमाग लगा गया, अगर production increase करने की कोशिश कर रहा है, तो वो भी इतरीके से mental labor वो कर रहा है, status symbol, तो जो status symbol है, तो उसका क्या है, कि जो इनसान जो चीज़ कर रहे है, वो आपके status को represent करता है, जैसे कि तो एक middle class लोग, जिस तरह के अगर कोई cell phone खरीते हैं, तो वो उनका social economic system रिखाता है, वहीं पर अगर कोई high status वाला हो, तो उसका जो mobile है, उसका जो car है, वो अलग हो जाता है, तो जो consumption है, जो आपके इस तरह की चीज़ को consume कर रह हैं, वो आपके lifestyle का एक हिस्सा होता है, आप किस तरह किसे अपने घर को सजा रहे हैं, किस तरह से आप अपने कपड़े के पहन रहे हैं, आप अपने holidays के लिए कहां गूमने जाते हैं, यह सब आपके यह consumption का ही हिस्सा है, साथ साथ में आपके status symbol का भी यह हिस्सा है, इसके ब policy उसको हडा कोने, liberalization की तरफ बढ़ गए, तब जो globalization का जो असर था, वो देखने को मिल गया, और जो globalization है, उसके कारण इंडिया ही नहीं, जो world है, वो ही दूसरे से ज़्यादा से ज़्यादा इंटर कनेक्टेड होते जा रहे हैं, और इंटर कनेक्शन से इकनोमिक लेवल प पर देख होता है, या फिर हमारा culture, दूसरी कंट्री को हम influence कर सकते हैं, फिर दूसरी कंट्री का culture से हम भी influence हो सकते हैं, तो यह सब जो है, वो globalization का ही पार्ट है, और इसके globalization के चलते, जो जो चीजी है, वो एक जगह से एक country से दूसरी कंट्री पर, इंटरनाशन लेवल पर न पर नहीं लगती, और अगर देखा जाया है, इंडिया का जो है, वो जो connection है, मेंली, वो software service industries है, वो मेंली, बहुत ज़्यादा युगदान दे रही है, इंडिया को बाकी सब country से connect करने के लिए, ग्लोबलाइज करने के लिए, और जो business process outsourcing industries है, जो हम call center भी बोलते हैं, वो भ जो foreign countries के जो companies हैं, वो India को इन सब BPO के लिए इसलिए इसलिए इस्तमाल करती हैं, क्योंकि यहाँ पर जो services हैं, वो low cost में मिल जाती है, यहाँ पर labor charge है, वो सस्ता है, और इसे कहांट पर जो यहाँ पर जो BPO's हैं, जादा से जादा खोले जाते हैं, और आम यह कह सकते हैं, कि जो India है, वो एक global market बन गया है, Indian software labor के लिए, other services के लिए भी, अब है marketization, तो marketization क्या होता है, कि जब भी हम market का इस्तमाल करते हैं, या फिर market में कोई भी process को, अगर हम social, political, economic problems को solve करने के लिए, अगर हम इस्तमाल करते हैं, तो हम उसको बोलते हैं, marketization, liberalization क्या होता है, liberalization वो तरीका होता है, जिसमें कि जो state का जो control होता है, economic activity के उपर, वो कम होता जाता रहता है, और जो पहले जो पढ़ा था, जो market forces होते हैं, वो decision लेते हैं, जो जितने भी जो governance होता है, government का, वो कम कर दिया जाता है, अब इसके जो liberalization हैं, इसके फाइदे भी हैं, उसके नुकसान भी हैं, तो फाइदा यह है कि जो liberalization होता है, तो उससे economic growth होती है, उसको बढ़ावा मिलता है, और जो Indian markets हैं, वो foreign companies का उनको exposure मिल जाता है, इसलिए बहुत साथ जो foreign brands है, वो India में आते हैं, आ जाते हैं, और लोगों को उसको खरीदने का, उसका मौका मिल जाता है, जो के पहले उनको नहीं available होता है, इसके साथ साथ जो foreign investment होता है, वो भी आने लग जाता है, जिससे कि economic growth भी होती है, और लोगो कई sectors को तो इसमें benefit मिल जाता है, लेकिन जो कई sectors होते हैं, जो कि अगर हम कह सकते हैं कि automobil को देख लो, या फे electronics को देख लो, या फे oil seeds में, वो सब जो हैं, वो इतने तरीके से उसको competition जो foreign goods होता है, उनको उनसे compete नहीं कर पाते हैं, और जागा Indian pharmacy देख लें, तो उन लोगो को अब जो foreign के समाना आता है, जो foreign के apples होते हैं, उस तरीके के चीज़ों को बनाने के लिए, उनको उनका competition करना परता है, और कई बार वो इस competition में उतने quality का level चीज़ नहीं ला पाते हैं, इस तरीकरण पर वो उनको loss, उसका सहन करना परता है, और जो labelization के चलते हैं, उनको ज परता है, और जो small manufacturers थे, जो बहुत बड़े-बड़े players नहीं होते हैं, वो जो global competition है, और जो वहां के जो foreign goods and brands आ रहे होते हैं, उसके level पर quality नहीं provide कर पाते हैं, इसलिए वो भी कहीं न कहीं उनको भी अपने business में धका अलगता है, और जो जैसे से privatization होता है, वैसे ही public sector industries होती है, वो ज्यादा नहीं खुलती नहीं है, जितनी होती है, वो भी धिरे-धिरे बंद हो जाती है, जिससे कि जो unorganised sector होता है, उसको बढ़ावा मिल जाता है, और जो employment होता है, वो unorganised sector में ज्यादा मिलता है, आप और रहना सेक्टर में कम मिलता है, जिससे कि जो workers होते हैं, उ तो जो support price subsidy में कई बार difference पूछा जाता है, तो इसमें ये है, कि जो government है, वो एक कीमत तैय करती है, हर चीज की, कि मैं आपकी ये farmers के लिए कि मैं आपका समान इस इस कीमत में खरीदूंगा, तो वो जो price है, जो कि government जो set करती है, जो agriculture का समान खरीदने के लिए, जिसचे कि जो farmers ह मिले, जो कि आप सुन रहे होंगे, आज कल जो कि MSP है, तो वो सब क्या है, support price है, minimum support price, लेकिन जो सबसरी है, वो क्या है, अगरा कोई farm का जो agriculture करने के कोई instruments है, अभी fertilizers है, अभी pesticides है, उन सब को जो government है, उनकी जो कीमत होती है, वाली जो 10 रुपे के हैं, गौर्मेंट को ये बोले कि नहीं हम आपको ये 8 रुपे में ये 5 रुपे में provide करेंगे, और जो उसका जो बाकी जो इसकी डिफरेंशल पेयमेंट होती है, मल 10 रुपे कीज़गा 5 रुपे में दे रहे हैं, तो पांच रुपे गौर्मेंट खुद अपनी तरफ से देती है, तो वो उसको आने के लिए जितनी मेरी मदद कर सकते हैं, प्लीज इसको करिए, और अगर अभी तक भी आपने इसको सब्सक्राइब ना करा हो, तो इसको जरूर अभी अभी इसको सब्सक्राइब करिए, थैंक्यू सो मच, बेस्ट अफ लुग